Hello everyone, welcome to Success with Rai Academy. Current affairs current affairs में आज हम 17 जून 2020 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और इसमें उन्हीं क्वेश्चंस को लिया गया है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हर क्वेश्चन के साथ आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताए जाएँगे जिसे आपको नोट करते हुए चलना है और वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से देना होगा। इस वीडियो का पीडीएफ लिंक आपको हमारे Telegram channel Success with Rai Academy से मिल जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं वो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले उस क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं जो आपसे कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछा गया था। क्वेश्चन था, किस राज्य सरकार ने अगले छह महीने में 10 लाख रोजगार उपलब्ध कराने की कार्य योजना तैयार की है? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन उत्तर प्रदेश। यह सुविधा उत्तर प्रदेश उपलब्ध कराने जा रहा है। और आज की न्यूज है कि इसमें एक आयोग गठित करने की भी सिफारिश की गई है। अब आज के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मल्टी लोकेशन क्लेम सेटलमेंट सुविधा किसने शुरू की है? इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन ईपीएफओ ने। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ने मल्टी लोकेशन क्लेम सेटलमेंट यानी विभिन्न स्थानों से दावा निपटाना निपटान करने की सुविधा का शुभारंभ किया है। विभिन्न स्थानों से दावा निपटाने निपटान करने की सुविधा के तहत भविष्य निधि, पेंशन आंशिक निकासी और दावों और हस्तांतरण दावों जैसे दावों को कवर किया जाएगा। मल्टी लोकेशन क्लेम सेटलमेंट सुविधा ईपीएफओ कार्यालय को देश भर में अपने किसी भी क्षेत्रीय कार्यालय के माध्यम से ऑनलाइन दावों का निपटारा करने में सक्षम बनाएगी। Next question, e office application किसने लॉन्च की है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन सीबीआईसी। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड यानी Central Board of Indirect Taxes and Customs के अध्यक्ष एम अजीत कुमार द्वारा पूरे भारत में 500 से भी अधिक जीएसटी और सीमा शुल्क कार्यालयों में ई ऑफिस एप्लीकेशन का शुभारंभ किया गया है। एप्लीकेशन के लॉन्च के बाद सीबीआईसी अपने यहाँ आंतरिक कार्यालय प्रक्रियाओं को स्वचालित या स्वतः करने वाले सबसे बड़े सरकारी विभागों में से एक बन गया है। ई ऑफिस भारत सरकार के राष्ट्रीय ई गवर्नेंस के तहत एक मिशन मोड प्रोजेक्ट है। ई ऑफिस को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा विकसित किया गया है और जो प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग द्वारा समर्थित है। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी एनआईसी के महानिदेशक हैं नीता वर्मा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा सैलरी अकाउंट किसने शुरू किया है? इसका राइट आंसर होगा first option Airtel payment bank. Airtel payment bank ने सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यमों के लिए सुरक्षा सैलरी अकाउंट सेवा शुरू की है। भारत में एमएसएमई क्षेत्र में 60 मिलियन से अधिक इकाइयाँ हैं जो भारत की जीडीपी का 29 प्रतिशत हिस्सा है, यानी 29 परसेंट। एयरटेल पेमेंट बैंक का मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके एमडी और सीईओ हैं अनुब्रत विश्वास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। International day of family remittance कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन 16 जून। हर साल 16 जून को international day of family remittance यानी पारिवारिक प्रेषण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। यह दिन दुनिया भर में अपने लगभग 800 मिलियन परिवार के सदस्यों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए 200 मिलियन से अधिक प्रवासियों द्वारा दिए गए योगदान को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। इस वर्ष के international day of family remittance को building resilience in times of crisis की थीम पर मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक में सैलरी खाता ग्राहकों ग्राहकों के लिए इंस्टा फ्लेक्सी कैश सुविधा शुरू की गई है? इसका राइट आंसर होगा first option ICICI bank. ICICI bank ने अपने सैलरी खाता ग्राहकों के लिए ऑनलाइन ओवरड्राफ्ट सुविधा इंस्टा फ्लेक्सी कैश शुरू की है। पूरी तरह से डिजिटल इस एंड टू एंड सुविधा का लाभ ग्राहक बिना किसी डॉक्यूमेंट देने अथवा बैंक शाखा पर जाए बिना इंटरनेट बैंकिंग प्लेटफॉर्म के इस्तेमाल के ज़रिए उठा सकते हैं। यह कम समय के लिए तुरंत ऋण की सुविधा आईसीआईसीआई बैंक सैलरी खाता धारकों के लिए उनकी मासिक किस्त रुकने अथवा चेक बाउंस से बचने के लिए शुरू की गई है। इस ऋण सुविधा की तुरंत मंजूरी मिल सकेगी और कस्टमर्स 48 घंटे के अंदर इस ओवरड्राफ्ट लिमिट का इस्तेमाल शुरू कर सकेंगे। आईसीआईसीआई बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ हैं संदीप बख्शी। आईसीआईसीआई बैंक के अध्यक्ष हैं गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी और इसका मुख्यालय है मुंबई, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व क्रिकेटर मैट पुरे होगा यहाँ पर, मैच हो गया है, मैट पुरे का निधन हो गया है। इसका राइट आंसर होगा third option New Zealand. New Zealand के पूर्व टेस्ट क्रिकेटर मैट पुरे का निधन हो गया है। उन्होंने उन्नीस सौ तिरपन, नाइनटीन फिफ्टी थ्री से 1956 यानी 1956 के बीच न्यूजीलैंड के लिए 14 टेस्ट में 355 रन बनाए और 9 विकेट लिए थे। इसके अलावा उन्होंने कैंटरबरी के लिए इकसठ मैच खेले, जिसमें उन्होंने 2336 रन बनाए और अड़सठ विकेट हासिल किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई द्वारा बैंकों के पूर्णकालिक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी अधिकारियों के लिए प्रस्तावित ऊपरी सीमा क्या रखी है, यानी ऊपरी सीमा आयु क्या है? इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन सत्तर वर्ष। भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों के प्रवर्तक समूह से संबंध रखने वाले मुख्य कार्यकारी अधिकारियों और पूर्णकालिक निवेशकों की ऊपरी आयु सीमा सत्तर वर्ष तय करने का प्रस्ताव रखा है। आरबीआई ने उन व्यक्तियों के लिए अधिकतम दस वर्षों का कार्यकाल भी प्रस्तावित किया है जो बैंकिंग क्षेत्र में शासन को बढ़ाने के लिए प्रवर्तक समूह से संबंधित हैं। केंद्रीय बैंक ने सीईओ डब्ल्यूटीडी के लिए आंतरिक नीति के रूप में कम आयु सीमा निर्धारित करने के लिए व्यक्तिगत बैंकों के लिए एक खंड प्रदान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा first option, sorry fourth option पंद्रह जून। विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस प्रत्येक वर्ष पंद्रह जून को मनाया जाता है। बुजुर्गों के साथ होने वाले दुर्व्यवहार की रोकथाम के लिए लोगों में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से दुनिया भर में इसे पंद्रह जून को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र ने इस दिन के आयोजन की शुरुआत की थी। जैसे जैसे दुनिया में बुजुर्गों की आबादी बढ़ रही है, वैसे वैसे उनके साथ दुर्व्यवहार की घटनाएँ भी बढ़ रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलीपींस में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा first option Shambhu S Kumaran. Shambhu S Kumaran को फिलीपींस गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। वे भारत में किंगडम ऑफ मोरक्को में भारत के राजदूत के रूप में सेवारत हैं। शंभू एस कुमारन फिलीपींस गणराज्य में जयदीप मजूमदार के स्थान पर भारत के अगले उच्चायुक्त होंगे।
नेक्स्ट है नाडा, यानी कि नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी ने अपने रहने के स्थान की जानकारी न देने के कारण कितने भारतीय क्रिकेटरों को नोटिस जारी किया है? इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन, पाँच क्रिकेटरों को। ये पाँच क्रिकेटर कौन से हैं सुन लीजिए। के एल राहुल, चेतेश्वर पुजारा, रविंद्र जडेजा, स्मृति मंधाना, दीप्ति शर्मा, ये पाँच खिलाड़ी हैं। के एल राहुल, चेतेश्वर पुजारा और रविंद्र जडेजा सहित बीसीसीआई के केंद्रीय अनुबंध में शामिल पाँच भारतीय क्रिकेटरों को नाडा की ओर से नोटिस जारी किया गया है। इन खिलाड़ियों में महिला क्रिकेट टीम की खिलाड़ी स्मृति मंधाना और दीप्ति शर्मा भी शामिल हैं। दरअसल ये खिलाड़ी अपने रहने के स्थान के बारे में जानकारी देने में असफल रहे थे और इसी की वजह से नाडा ने ये कदम उठाया है। हालाँकि बीसीसीआई ने देरी के लिए पासवर्ड गड़बड़ी का हवाला दिया है। अब आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से देना है। क्वेश्चन है, आरोग्य पथ किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ऑप्शंस हैं C S I R, AIIMS, स्वास्थ्य मंत्रालय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये आज का यानी 17 जून 2020 का दैनिक जागरण का, सॉरी, करंट अफेयर्स का वीडियो था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।